अक्षय तृतीया की व्रत कथा। हिंदू धर्मावलंबियों के लिए वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि का अत्यधिक महत्व है। इस शुभ दिन को अक्षय तृतीया के नाम से जाना जाता है। यह तिथि सनातन धर्म के धर्मावलंबियों के लिए क्यों बेहद महत्वपूर्ण मानी जाती है, इसे जानने के लिए अक्षय तृतीया की कथा का श्रवण करें। भविष्य पुराण में उल्लेखित एक पौराणिक कथा बेहद प्रचलित है। कहा जाता है कि बहुत समय पहले धर्मदास नाम का एक वैश्य रहता था। वह बहुत दानी स्वभाव का था। एक दिन उसे अक्षय तृतीया के महत्व के बारे में पता चला कि हर वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि पर देवताओं और ब्राह्मणों की पूजा करने से तथा दान करने से अक्षय फल की प्राप्ति होती है। जब उसे ये पता चला, तब वह अक्षय तृतीया व्रत पूरे विधि विधान से करने लगा और सत्तू, चना, गेहूं, दही, गुड़ आदि सामग्रियों का दान करने लगा। इसी बीच उसकी पत्नी ने उसे काफी मना किया, लेकिन वह नहीं माना और श्रद्धा भाव से अक्षय तृतीया का व्रत संपूर्ण किया। कुछ समय बाद उसकी मृत्यु हो गई और ये कहा जाता है कि कुछ दिन बाद उसका पुनर्जन्म राजा के रूप में द्वारका के कुचमाटी नगर में हुआ था। ऐसा कहा जाता है कि अक्षय तृतीया व्रत करने के फलस्वरूप उसे राजयोग मिला। ग्रंथों के अनुसार अक्षय तृतीया पर शुभ कार्य करना बेहद लाभदायक होता है, क्योंकि इससे अक्षय फल की प्राप्ति होती है। लोग इस दिन दान पुण्य, जप और तप करते हैं। कहा जाता है कि अक्षय तृतीया पर घर में नई चीजें लानी चाहिए। इससे घर में अक्षय वृद्धि होती है तथा सुख समृद्धि बनी रहती है। मान्यताओं के अनुसार अक्षय तृतीया पर सोना खरीदना भी बेहद लाभदायक होता है। कहा जाता है कि अक्षय तृतीया पर पूजा के साथ कथा अवश्य पढ़नी चाहिए। यदि कोई कथा न पढ़ पाए तो इसके श्रवण से भी उत्तम फल की प्राप्ति होती है।